Hello everyone, welcome back to our YouTube channel JK Studd Info, I hope you are all doing well, इस वीडियो में हम बात करेंगे JK SSB, FA, Code K related, आप सब को मालूम होगा दो बेंच में इसकी हेरिंग थी आज, जोमू बेंच में भी और सिरिनगर बेंच में भी फाइनल डीजियन क्या लिया गया है, क्या आपडेट आचुकी हैं, सब कुछ हम डीटेल में देखेंगे, वीडियो आपके लिए इंपार्टेंट है, वीडियो को एंट तक देखना, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आच चुके हो, चैनल को सबस्क्राइब जरूर करना, साथ में बेल आइकन को आल नोटिफिकेशन पर रखना ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिले, तो दोस्तों शुरू करते आज कि इस वीडियो को, आप सब जानते हो कि आज इसकी हैरिंग थी, सिरिनगर बेंच में भी और जमू बेंच में भी, यहां पर हम सिरिनगर बेंच की बात करेंगे, जमू बेंच की यहां पर अपडेट नहीं आई अभी तक, यहां पर आप देख सकते हो, फिलिंग डेट 7 मारेश 2023, किस-किस के बीच में कोड था, पेटिशनर्स कौन थे, यहां पर आप देख सकते हो, आसिफ मजीद एंड अदर्स वर्सिस फाइनानस डिपार्टमेंट, इन्हों ने केस इसलिए किया था, इन्हों ने कहा है कि एक्जाम जो कलेंडर है, आपका जो एक्जाम है, उस पर सिटे लाया जाए, यहां पर आप देख सकते हो, लोकेशन सिरिन अगर केस नमबर आप, फिचर रेफरन्स के लिए यहां पर कापी कर सकते हो, सिटेटस यहां पर पेंडिंग दिखा रहा है, लेकिन यहां पर अपडेट आ चुकी है, कि यह जो केस है, इसका जो आडर है, वो अभी रिजरू किया गया है, इसका जज्जमेंट अभी रिजरू किया गया है, जज्जमेंट रिजरू का मतलब, यहां पर पेटिशनर्स औ finance department दोनों की बात सुनेंगे देखेंगे क्या record है क्या कुछ mistakes है उसके बाद judge फैसला करेंगे कि क्या डीजन लिया जाएगा लेकिन जो डीजन आएगा लेकिन जो order होगा वो आपका जल्द ही आने वाला है कल या परसो की तरफ से अपडेट आ चुकी है जो ये case है ये रिजरू किया गया है इसकी judgment रिजरू की गई है अब काल या परसो इसका order आने वाला है ये थी अपडेट उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो के related कोई भी डाउट रहता है तो नीचे comment box में mention जरूर करना मिलते हैं अपने इसे next टूडो में तब तक के लिए good luck